तैयार करने में जुटे हैं। सूत्रों की माने टॉपर्स वेरिफिकेशन का भी काम शुरू होगा। Bihar Board का जायजा लिया हमारे सहयोगी रजनीश कुमार ने।
Bihar board inter result को लेकर पूरी तरीके से दुरुस्त हो गया है। यहाँ पे टॉपर वेरिफिकेशन के लिए Bihar Board तैयार हो रहा है और जो भी टॉपर्स हैं, जो भी बिहार के किसी जिले के टॉपर्स हैं या बिहार स्टेट से टॉपर यहाँ पे कर रहे हैं, टॉप टेन टॉपर लिस्ट में जो लोग भी यहाँ पे शामिल हो रहे हैं, जिसमें करीब करीब सौ छात्र ऐसे हैं जो है टॉप टेन में शामिल होने जा रहे हैं, उन सभी सौ छात्र को टॉपर वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाना है और एक एक करके बुलावा जो है भेजा जा रहा है। Bihar Board इसके लिए दुरुस्त हो गया है। किसी वक्त जो है सभी छात्रों को बुलावा जाना शुरू हो सकता है, क्योंकि आपको बता दें कि आज जो है वो आपका कॉपी जांच का आखिरी डेट है और ऐसे में जो भी टॉपर्स की कॉपियां जो है वो छाटी गई है उसका सिलेक्शन करके Bihar Board जो है सभी को एक एक करके बुलावा भेज रही है इंटर के टॉपर वेरिफिकेशन के लिए, जिसमें सौ से भी करीब करीब ज्यादा छात्र यहाँ पे शामिल हो रहे हैं, जो कि जिला टॉपर्स भी हैं और यहाँ पे जो स्टेट टॉपर होंगे, जिसमें भी सभी छात्रों को टॉपर वेरिफिकेशन के लिए Bihar Board जो है वो आमंत्रित करने जा रही है। आमंत्रण जो है वो आपका Bihar Board जो है के थ्रू भेजा जाएगा, ऑफिशियल के थ्रू भेजा जाएगा या टेलीफोनिक के थ्रू भेजा जाएगा। तो सभी छात्र को तैयार रहना है टॉपर इंटरव्यू के लिए। टॉपर इंटरव्यू में सिर्फ आपका वेरिफिकेशन लिया जाएगा और वेरिफिकेशन के लिए छात्र को ऑफलाइन पटना पहुंचना होगा, किसी तरह का ऑनलाइन फैसिलिटी नहीं होगा। सभी को पटना बुलाया जाएगा और पटना ही सभी को यहाँ पे टॉपर वेरिफिकेशन के लिए टीम गठित कर ली गई है और सभी टीम जो है वो टॉपर का वेरिफिकेशन करेगी। टॉपर वेरिफिकेशन पूर्ण रूप से समाप्त हो जाने के बाद, अच्छे तरीके से कंफर्म हो जाने के बाद फिर से जो टॉपर्स होंगे उनकी कॉपी का फिर से पुनर्मूल्यांकन कराया जाएगा ताकि किसी तरह की गड़बड़ी सामने ना आ सके। और आपको बता दें कि जैसे ही पुनर्मूल्यांकन समाप्त हो जाएगा और बीच में आपका होली भी पड़ रहा है, तो होली को देखते हुए टॉपर का जो वेरिफिकेशन होगा वो एक दो दिन डिले हो सकता है और ये सप्ताह तक भी चल सकता है टॉपर वेरिफिकेशन, क्योंकि बीच में आपको बता दें कि बीच में होली भी पड़ रहा है, तो ऐसे में टॉपर वेरिफिकेशन जो है सात से आठ दिन का समय ले सकता है। तो जो भी यहाँ पे Bihar Board से टॉपर्स बन रहे हैं, जिनको भी आमंत्रण भेजा जा रहा है, ठीक है, उन सभी को समय पे उपस्थित होना होगा। अगर कोई भी छात्र जो उपस्थित नहीं हो पाता है तो उन्हें टॉपर लिस्ट से निकाल दिया जाएगा और वो टॉपर लिस्ट में शामिल नहीं हो पाएंगे अगर कोई भी छात्र जो है टॉपर वेरिफिकेशन के लिए नहीं पहुंचता है बोर्ड ऑफिस तो। और ऐसे में आपको बता दें कि रिजल्ट को लेकर भी यहाँ पे काफी जो है सुगबुगाहट तेज हो चुकी है, क्योंकि रिजल्ट भी Bihar Board जो है वो अचानक से जारी कर सकता है। जैसा कि आपको बता दें कि रिजल्ट के लिए पहले से ही बताया जा रहा था कि रिजल्ट काफी तेजी में तैयार हो रहा है और आज जो है कॉपी मूल्यांकन का आखिरी तारीख है, पांच मार्च तक कॉपी मूल्यांकन होना था इंटर परीक्षा का, और आज जो है कॉपी मूल्यांकन करीब करीब शाम तक समाप्त कर लिया जाएगा। और ऐसे में Bihar Board अपना ही रिकॉर्ड एक बार फिर से यहाँ पे तोड़ने जा रही है, क्योंकि रिजल्ट को लेकर पहले ही जैसा कि आपको बताया जा रहा था कि रिजल्ट जो है सत्रह मार्च तक Bihar Board किसी भी हाल में यहाँ पे जारी करने का प्लान बना रही है।
Bihar Board इंटर या मैट्रिक का रिजल्ट चेक करने के लिए आपको www.biharhelp.in पे आना है। जैसे ही आएंगे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और आपको नीचे की ओर जाना है, जहां पे आपको टेंथ और ट्वेल्थ जो है दोनों का लिंक यहाँ पे दिया गया है कि किस लिंक पे क्लिक करके आप कैसे आसानी से अपना रिजल्ट चेक कर पाएंगे। टेंथ का लिखिए यहाँ पे बताया गया है और उसके नीचे जाएंगे तो आपको ट्वेल्थ का मिलेगा और ट्वेल्थ का ही बताया गया है कि आपको रिजल्ट जो है वो कैसे डाउनलोड करना है, कहाँ पे आपको रोल कोड डालना है, रोल नंबर डालना है, ठीक है, उसके बाद टोटल डालना है, कैप्चा कोड डालकर अपना रिजल्ट जो है वो आपको क्लिक करना है, जिसका लिंक एक्टिव यहाँ पे लगा दिया गया है और आपको रिजल्ट का डेट आते ही आराम से आप यहाँ पे रिजल्ट चेक कर पाएंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।
ऐसे में इतने फास्ट टॉपर वेरिफिकेशन से ये उम्मीद लगाई जा रही है कि Bihar Board रिजल्ट जो है एक बार फिर से 17 मार्च से पहले भी जारी कर सकती है और अपना रिकॉर्ड जो है पुनः यहाँ पे एक बार तोड़ सकती है। हालांकि जो भी अपडेट आएगी इस चैनल पे आपको मिलती रहेगी, तो बने रहे इस चैनल के साथ, वीडियो को शेयर करें और चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब कर लें ताकि Bihar Board की हर अपडेट आपको मिलती रहे। और कमेंट करके जरूर बताएं आपका Bihar Board में क्या रिजल्ट आने जा रहा है, क्या उम्मीद है आपको, कितना परसेंट मार्क्स यहाँ पे मिल रहा है। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में, वीडियो को शेयर जरूर करें।